Ay Waqt Gawahi De episode 3। मैं जब तक आपसे मिला नहीं था, मुझे एहसास ही नहीं था कि ये रिश्ते इतने अहम होते हैं। बाबा बहुत जिक्र करते थे फुफ्फो का, आपका, लेकिन मेरा कभी दिल नहीं चाहा कि मैं आप लोगों से मिलूं। मैंने सोचा था कभी सरे राह यूं ही चलते चलते वक्त आप लोगों को मेरे सामने ले भी आया तो मैं अजनबी बन जाऊंगा। ज़ारा ने आती जाती लहरों से नज़रें हटाकर ज़ैन को देखा। वो अपनी ही धुन में कह रहा था, मुझे आप लोगों पर गुस्सा आता था जिन्होंने बाबा को इतना तन्हा कर दिया। मेरे लिए तो हर रिश्ता बाबा की ज़ात में पिन्हा था, वही सब कुछ थे, बाकी हर रिश्ता बेमायनी। लेकिन अब वो बात अधूरी छोड़कर न जाने क्या सोचने लगा। अब ज़ारा की सवालिया नज़रें उसकी तरफ उठी। अब तो सारा मंजर ही बदल गया है, बाबा नहीं रहे। ये घर जो मेरे लिए किसी जन्नत से कम ना था, अब काट खाने को दौड़ता है। मुझे वहशत होती है यहाँ आने से। और आप? उसने ज़रा की ज़रा नज़रों का जाविया बदल कर ज़ारा को देखा, जो उड़ते दुपट्टे को संभालते हुए उसी को देख रही थी। अब मुझे अफसोस होता है, हम लोग पहले क्यों ना मिले। मिल तो गए, ज़ारा मुस्कुराई, वरना ज़िंदगी भर अनजान रहते। फ़ायदा? इस खौफ में लिपटे हुए रिश्ते और ताल्लुक को कब तक निभा सकेंगे? ज़ैन, क्या ये काफ़ी नहीं कि हम एक दूसरे को देख सकते हैं, एक दूसरे के साथ अपने प्रॉब्लम्स शेयर कर सकते हैं, दुख बांट सकते हैं? चोरी छुपे, डर डर के। ज़ैन के लहजे में तलखी दर आई। मैं किसी को ये नहीं बता सकता कि आप कौन हैं, क्यों मिलने आती हैं मुझसे। मैं फुफ्फो से उनके घर मिलने नहीं जा सकता। वो मुझसे वो मुझसे मिलने आती हैं तो चोरी छुपे, जैसे कोई गुनाह, कोई जुर्म किया जा रहा हो। ज़ैन, सब ठीक हो जाएगा, तुम अच्छे वक्त का इंतज़ार तो करो। ज़ारा ने रसानियत से कहा तो एक इस्तेहज़ाइया मुस्कुराहट ज़ैन के लबों पर बिखर गई। अच्छे वक्त का इंतज़ार तो बाबा ने भी किया था, क्या सिला मिला? नहीं, मेरा गुजारा अब कम में नहीं होता। ये प्यास तो अब जाग उठी है। मेरा दिल चाहता है मैं खुले आम अपनी फुफ्फो के घर आऊँ, उनसे लाड उछवाऊँ, सारी दुनिया को चीख चीख कर बताऊं कि मैं तन्हा नहीं हूँ। ये मिसेज आयमा उमैर मेरी फुफ्फो हैं, ये ज़ारा उमैर। ज़ैन प्लीज़। ज़ारा ने उसके कंधे पर हाथ रखा तो वह लब भींच कर रह गया। ये सब कुछ हम तुम्हारे लिए ही तो कर रहे हैं, वो बेचारगी से बोली।
ऐसी ही कोई आग हमारे अंदर भी तो चल रही है। क्या मम्मा का दिल चाहता है कि वो अपने इकलौते भाई की औलाद को यूं तन्हाइयों के सपुर्द करें? मगर हम क्या करें? हम डरे हुए खौफजदा लोग हैं। किस बात का खौफ है आपको? मेरी ज़िंदगी छीन जाने का? अरे एक बार तो सर उठाकर जीने दें। ये ज़िंदगी तो हर सूरत कभी ना कभी ख़त्म होनी ही है। वो चिढ़ कर बोला। ज़ारा ने बेहद खुफकी से उसे देखा। तुम्हें हमारे एहसासात की ज़रा भी परवाह नहीं। तुम्हारी इन्हीं बातों ने मम्मा को डिस्टर्ब कर दिया है। वो सर झटक कर अपनी पेशानी मसलने लगा। तुम थोड़ा इंतज़ार तो करो ज़ैन, कोई ना कोई रास्ता निकल ही आएगा। रोशनी की कोई किरण उसके पास नहीं थी, मगर वो फिर भी पुरउम्मीद थी। रास्ता तो अब मैं निकालूंगा। वो ज़ेर लब बुड़बुड़ाया। क्या कह रहे हो? मुझे बाबा को बेगुनाह साबित करना है। वो मुसम्मम इरादे से बोला। क्या करोगे तुम? ज़ारा ने कदरे हैरान होकर उसे देखा। सबूत, सबूत इकट्ठे करूंगा। ज़ैन, इतने बरसों के बाद? हाँ, इतने बरसों के बाद। सच कभी नहीं छुपता, उसे कभी ना कभी आया होना ही होता है और मैं उसे मंजर आम पर लाकर ही रहूंगा। ज़ैन की आंखों में एक ख़ास चमक उभरी। ब्रैकेट, मैंने आज उसकी आंखों में एक ख़ास चमक देखी है, बिल्कुल वही चमक जो अपने बाप के कातिल का तस्करा करते हुए सलमान की आंखों में उभरती है। ज़ारा बिल्कुल उन्हीं की तरह खौफजदा हुई। तुम क्या सोच रहे हो? ज़ैन ने उलझ कर उसे देखा, फिर थके हुए लहजे में बोला, पता नहीं, मुझे कुछ सुझाई नहीं देता। चार सू अंधेरा है, बहुत गहरा अंधेरा। ज़ैन प्लीज़, तुम हमें बताए बगैर कोई कदम नहीं उठाओगे। ज़ैन ने इस बात में सर हिला दिया। एक वादा आपको भी करना होगा। ज़ैन ने कहा तो वो चौंक गई। कैसा वादा? आप मुझे रोकेंगी नहीं? ज़ारा ने कुछ लम्हे सोचा, फिर नफ़ी में सर हिला दिया। मैं ऐसा वादा नहीं कर सकती। ज़ैन की निगाहों में खुफकी सी उतर आई। वो खड़ा हो गया। आइए आपको घर छोड़ आऊँ। किसी ने देख लिया तो। उसके लहजे में गहरा तंज था। ज़ारा ने सर उठाकर उसे देखा। तुम्हें लगता है कि हम ये सब अपने लिए कर रहे हैं? वो सर झटक कर अपने पाँव के अंगूठे को घूरने लगा था। ज़ारा ने कुछ लम्हे उसके जवाब का इंतज़ार किया, फिर खामोशी से बैग उठाकर नीचे उतर गई। ज़ारा, Rizwan का फ़ोन आया था। उसने अभी जर्नल खोला ही था जब ममा ने आकर बताया। छुट्टी का दिन था, वो अभी स्टडी के इरादे से बैठी थी। उसका तो अक्सर ही फ़ोन आता है, आज क्या कह रहा था? उसने सामने खुली किताब से कुछ पॉइंट्स नोट करना शुरू किए। वो तुम्हें लंच पर ले जाना चाहता है। आज तो मैं बिल्कुल फारिग नहीं। उसने बेनियाजी दिखाई। फारिग तो वो भी नहीं, बस उसकी मोहब्बत है जो तुम्हारे लिए वक्त निकाल रहा है। ममा मुस्कुराई। फिर तो मजबूरी है, जाना पड़ेगा। नहीं, ऐसी कोई मजबूरी भी नहीं, मना कर देती हूँ कि ज़ारा उमैर के पास आज की तारीख में वक्त ही नहीं। ममा उसका लहजा पा गई थी। मम्मा, ज़ारा हंसती। अच्छा सुनो, तुम कल ज़ैन की तरफ गई थी? उन्होंने संजीदा होकर पूछा। हाँ गई तो थी।
बात की उससे? कौन सी बात? वो गायब दिमागी से पूछने लगी कि जहन उसकी कल की बातों में उलझ गया था। अमेरिका सेटल होने वाली। नो मम्मा, मैं उससे बात नहीं कर सकी। मुझे लगा वो इस मामले में कुछ नहीं सुनेगा। मैं जानती हूँ मैंने उस दिन ज़रा सी बात की थी, उसने यूं इग्नोर किया जैसे मैंने कुछ कहा ही नहीं। वो मायूसी से गोया हुई। मम्मा, हम उसे रोक नहीं सकेंगे, ज़ारा ने आहिस्तगी से कहा तो वो खामोश सी हो गई। मुझे उसे रोकना है हर सूरत में। सच पूछें तो मेरी हिम्मत नहीं हुई उससे ये कहने की, वो बिगड़ जाता। हाँ, मम्मा ने घड़ी पर निगाह दौड़ाई। तुम उठो, तैयार हो जाओ, रिजवान आता ही होगा। ओके। मामा ने बात बदली तो वो भी खामोशी से उठ गई। अभी तैयार हो रही थी जब रिजवान के आने की इत्तला मिली। वो लिपस्टिक को आखिरी टच देकर ड्राइंग रूम में आ गई। हेलो हेलो। रिजवान ने एक भरपूर निगाह उसके सरापे पर डाली। रॉयल ब्लू कलर के ड्रेस के साथ सिल्वर नाजुक सी ज्वेलरी में वो हमेशा से ज़्यादा मुनफरिद और ख़ूबसूरत लग रही थी। चलें? ज़ारा ने असबात में सर हिलाया तो वो मम्मा को खुदा हाफिज़ कहकर उसे साथ लिए बाहर निकलने लगा कि फ़ोन की बेल गूंज उठी। हेलो। वो एकदम किसी का नाम लेते लेते खामोश सी हुई थी। ज़ारा ठिठक कर मम्मा को देखने लगी। दूसरी तरफ ज़ैन था। कैसी हैं पुप्पो आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। उन्होंने चोर नज़रों से रिजवान को देखा, फिर उसकी तरफ से बिल्कुल लाशऊरी तौर पर रुख बदल लिया। ज़ारा कहाँ है? ज़ारा? वो तज़ब्ज़ुब का शिकार हो गई। ज़ारा ने आगे बढ़कर रिसीवर थाम लिया। हेलो, थैंक गॉड, मैं तो समझा आप मुझसे बात भी नहीं करेंगी। क्यों? वो बहुत सहूलत से बात कर रही थी। मुझे लगा कल आप खफा होकर गई हैं। क्या नहीं होना चाहिए था? हालांकि तुम्हारी बातें तो ऐसी ही थी। अच्छा छोड़े ना, सुलह कर लें। सोचूंगी। अभी आप फुफ्फो को लेकर आ सकती हैं? अभी क्यों? बस आ जाए ना, एक छोटा सा सरप्राइज है। उसका लहजा मुस्कुराता हुआ था। अभी क्यों नहीं बता देते? आएंगी तो बताऊंगा। अभी तो मुमकिन नहीं, शाम में आऊंगी। अभी क्यों नहीं? वो बजिद था। ओके, मैं शाम में ज़रूर आ जाऊंगी। रिजवान उसके सामने खड़ा था। वो जवाब देने की बजाय खुदा हाफिज़ कह गई, फिर रिजवान की तरफ पलटी। सॉरी, मेरी फ्रेंड का फ़ोन था, चलें? चाइनीज़ रेस्टोरेंट में उनकी टेबल पहले ही रिजर्व थी। वेटर ने टेबल तक उनकी रहनुमाई की। रिजर्व्ड का कार्ड उठाकर उनके सामने मेन्यू कार्ड रख दिए। क्या लोगी? As you like. वो इस वक्त ज़ैन के मुतल्लिक सोच रही थी। कार्ड खोले बगैर ही बेतवज्जही से बोली। रिजवान ने एक पल को उसकी बेतवज्जही महसूस की, फिर खुद ही ऑर्डर लिखवाने लगा। क्या सरप्राइज होगा? रिजवान सामने ना होता तो इसरार करके पूछ ही लेती। पूछना क्या, अब तक वहां पहुंच भी गई होती। रिजवान ने उसके चेहरे पर बिखरे सोच के रंगों को पढ़ने की कोशिश की। न जाने वो किस बात पर उलझ रही थी।
उसने उंगली से टेबल बजाया। ज़ारा चौंक कर उसकी तरफ मुतवज्जा हुई। अच्छी लग रही हो। एक मध्यम सी मुस्कान ज़ारा के लबों पर बिखरी। क्या सोच रही हो? कुछ खास नहीं। मैं जानता हूँ तुम मुझे नहीं सोच रही। रिजवान बरजस्ता बोला तो वह खिलखिला कर हंस दी। आप तो मेरे सामने हैं। बाज़ औक़ात सामने रखी चीज़ नज़र नहीं आती। आप चीज़ नहीं। वो भरपूर एतमाद से बोली तो रिजवान मुस्कुरा दिया। कभी कभी यूं ही खुश कमान कर देती हूँ मुझे। गुमान क्यों? आपका और मेरा बहुत वाज़ेह रिश्ता है। गुलदान में सजे अधखिले गुलाब की पत्तियों को छूते हुए ज़ारा ने ज़रा नजरें उठाकर उन्हें देखा। वो मसरूर सा हो गया। तुम आम लड़कियों की तरह अपनी फीलिंग्स छुपाने की कोशिश क्यों नहीं करती? क्योंकि मैं आम लड़की नहीं हूँ। वो मुबहम सा मुस्कुराई। बस तुम्हारा यही एतमाद तो पसंद है मुझे। वेटर खाना सर्व करने लगा तो वो खामोश हो गए। वैसे आज आपको मुझे लंच करवाने का ख्याल कैसे आ गया? अच्छा नहीं लगा? ऐसी तो कोई बात नहीं। उसने नैपकिन खोला। खाने के बाद शॉपिंग के लिए चलेंगे। वो हैरत से उसे देखने लगी। रिजवान हंस दिया। यकीन जानो सारी शॉपिंग अपने पैसों से कराऊंगा। ज़ारा झीप गई। इसकी कोई ख़ास ज़रूरत नहीं। ज़रूरत तो तब से है जब तुम मेरे निकाह में आई थी। मेरी जिम्मेदारी थी, मगर मैं अपने पैसे का इंतज़ार कर रहा था। रिजवान, आप तो बात पकड़ कर बैठ गए हैं। मैंने यूं ही कह दिया था। वो बेचारगी से बोली, लेकिन मुझे अच्छा लगा था। मेरी लाइफ पार्टनर को ऐसा ही खुददार होना चाहिए था, और अगर मैं ऐसी ना होती तो तो मैं बना देता। उसने बरजस्ता कहा तो वो उनके जुमले से महसूस होती खाने की तरफ मुतवज्जा हो गई। सोच तो काफ़ी दिनों से रहा था, मगर आते ही सलमान भाई ने मुख्तलिफ कामों में उलझा दिया तो वक्त ही ना निकाल सका। भाई को इनकार इसलिए नहीं कर सकता था कि उन्होंने एक अरसे तक ये सब बिल्कुल तन्हा हैंडल किया है। अब वो कहते हैं रिजवान मेरा बाजू है। हाँ, ताया अब्बू होते तो सलमान भाई को इतनी छोटी उम्र में इतनी बड़ी बड़ी जिम्मेदारियां नहीं उठानी पड़ती। हाँ, ये तो है। कभी कभी मुझे ताया अब्बू बहुत याद आते हैं। तब तो तुम बहुत छोटी थी। हाँ, शायद उनकी बातें सुनती हूँ इसलिए। वो बहुत सहूलत से रिजवान को उस मौजू की तरफ ले आई थी। हालांकि बाबा मुझे कभी याद नहीं आए। सलमान भाई ने मुझे कभी एहसास ही नहीं होने दिया कि हमारे वालिद नहीं हैं। मेरे लिए तो वो बाबा का दूसरा रूप है। रिजवान, क्या सलमान भाई किसी को कत्ल करवा सकते हैं? बहुत अचानक सवाल किया था उसने। रिजवान ने चौंक कर उसे देखा। रिजवान को उस लम्हे वो बहुत उलझी हुई लगी। क्या मतलब? आई I mean mean, अगर ताया अब्बू के कातिलों को का पता चल जाए तो क्या वो उन्हें, असूलन तो उन्हें पुलिस के हवाले करना चाहिए ना, तफ्तीश होनी चाहिए।
ज़ारा, खाना ठंडा हो रहा है। Rizwan का लहजा बेहद संजीदा था। वो उसके लहजे से खाइफ सी होकर प्लेट पर झुक गई। बाकी सारा वक्त वो खामोश ही रहे थे, लेकिन शॉपिंग के दरमियान ज़ारा खामोश थी और Rizwan ने सारी शॉपिंग अपनी पसंद से करवाई थी। शाम ढले वो शॉपिंग बैग्स लिए घर में दाखिल हुई तो मम्मा टीवी देख रही थी। उसने बददिली से सारी चीज़ें सोफे पर ढेर कर दी। ये क्या है? पता नहीं, Rizwan ने खरीदा है मेरे लिए। मेरे मना करने के बावजूद भी शॉपिंग पर ले गया था। वो सोफे पर नीम दराज हो गई। अरे तो खोल कर देखो ना। मम्मा ने हैरत से उसे देखा। मैं देख चुकी हूँ, आप देख लें। क्या हुआ? खिलाफे तवक्को उसे हशाश बशाश ना पाकर उन्होंने सवाल किया। कुछ नहीं मम्मा, थक गई हूँ। तो यहाँ क्यों खड़ी हो? नहा धोकर थोड़ी देर सो जाओ, बिल्कुल फ्रेश हो जाओगी। मम्मा ने प्यार से कहा तो वो उठ गई, फिर पहली सीढ़ी पर कदम रखकर वापस पलटी। मम्मा, आपने ज़ैन को फ़ोन किया था? तुम्हारे जाने के बाद कई बार ट्राई किया, लेकिन सलीम कहता है वो घर पर नहीं है। मम्मा ने बताया तो कुछ सोचने लगी, फिर सर झटक कर बोली, दोबारा ट्राई कीजिएगा। वो बेचारा कोई सरप्राइज देना चाह रहा था, बुला रहा था मुझे और आपको। अरे तो तुम मुझे तो बता देती। मम्मा झुंझला गई। Rizwan के सामने किस तरह बताती? फिर मुझे यकीन था कि आप बाद में उसे फ़ोन ज़रूर करेंगी। किया तो था, मगर वो उसी वक्त कहीं निकल गया। ज़रा मोबाइल तो देना, मम्मा ने कहा तो ज़रा पलट कर सोफे तक आई। शॉपिंग के साथ उसका शोल्डर बैग भी रखा था। उसने बैग खोलकर मोबाइल निकाला, फिर खुद ही ज़ैन का नंबर डायल करती हुई मम्मा के करीब आ बैठी। तीन चार बेल के बाद सलीम ने फ़ोन उठाया था। सलीम, ज़ैन कहाँ गया है? ज़ारा ने छूटते ही पूछा। पता नहीं बाजी, वो तो दोपहर में ही निकल गए थे, फिर लौटे ही नहीं। कुछ भी बताकर नहीं गया। मैं बाजार सब्जी लेने गया था, वापस आया तो घर पर नहीं थे। वैसे साहब की मौत के बाद वो अक्सर इसी तरह पूरा पूरा दिन घर से गायब रहते हैं और फिर खुद ही वापस भी आ जाते हैं। सलीम का लहजा कहता था, फिक्र की कोई बात नहीं, वो इस किस्म के मामूल का आदी है। ठीक है सलीम, ज़ैन आए तो उससे कहना घर फ़ोन कर ले। बिल्कुल कह दूंगा बाजी। बाजी, उसने बात करते करते फिर पुकारा, कहो। मुझे लगता है आज भाई जान बहुत उदास हैं। क्यों? आज उनकी सालगिरह थी ना, जब साहब होते थे तो ज़रूर मनाते थे। आज उन्हें साहब बहुत याद आए होंगे। ये पहली सालगिरह है जो उनके बगैर गुजरी। ओह नो, तो ये था वो सरप्राइज। वो अपने सूने और खाली घर की वहशत दूर करने को उन्हें बुला रहा था और वो आज भी नादानिस्तगी में उसे दुख दे गई थी। क्या हुआ? मम्मा ने दहल कर पूछा। ज़ारा ने मरे मरे अंदाज में मोबाइल ऑफ करके सोफे पर रखा। क्या हुआ, ज़ैन ठीक तो है?
आज उसका बर्थडे था, मामू के बाद पहली सालगिरह, और उसने सिर्फ हमें इनवाइट किया था। वो हमें सरप्राइज़ देना चाहता था। वो बेहद तासुब से बोली। मम्मा का दिल दुख से भर गया। कितना याद किया होगा उसने भाई को आज। वो रो दी। शायद इसीलिए वो हमें बुला रहा था। बांट लेने से दुख कम हो जाता है ना, अब वो खफा हो गया होगा। वो गहरी अफसुर्दगी का एहसास लिए अपने कमरे में आ गई और फिर रात गए तक उसने बार बार फ़ोन ट्राई किया था, मगर जवाब नदारत। शायद सलीम भी अपने घर चला गया था। जैन, अब उठ जाओ यार, आज तो तुम्हारा दिन है। वही पुरशफ़क़त लहजा, वही मानूस और महबूब लम्स। वो हड़बड़ा कर जागा। उसकी नज़रें पंखे के घूमते परों पर जम गईं। उसने शऊरी कोशिश की वो लहजा, वो लम्स फिर से महसूस करने की जो रूह तक को शांत कर देता था, मगर खाली दरो दीवार खामोशी और अफसुर्दगी से उसे तकते रहे। बाबा, एक सिसकी सी उसके लबों से निकली। आंखें जलने लगी, मगर वो रोया नहीं। यूं ही छत को तकता रहा जहां एक फिल्म सी चल रही थी। बाबा उसके लिए केक बेक कर रहे थे। वो केक काट रहा था और बाबा उसकी पेशानी पर बोसाए शफ़क़त सब्त कर रहे थे। उसे लगा किसी ने झुककर उसकी पेशानी चूम ली। जैन की उंगलियों ने बेइख्तियार उसे छुआ तो गर्म पानी कनपटी पर बह निकला। एक खालीपन था जो उसके अंदर जागा था। वो बाबा के साथ मिलकर शहर की सड़कें नापता, तारीक गलियों, पुररौनक बाजारों से गुजरता। वो लोग खाना बाहर खाते। ये तो बड़ी प्रॉब्लम है, आखिर लोग क्या सोचते होंगे हमारे बारे में? क्या मतलब? वो हैरान हुआ। अब ये मेरा तुम्हारा कोई जोड़ तो नहीं है। ऐसा करो तुम फौरन अपने लिए कोई प्यारी सी पार्टनर ढूंढ लो और मैं। क्या आप? वो चीख उठा था। तो क्या हर्ज है, तुम्हारे बाद मैं तन्हा क्या करूंगा? बाबा ये चीटिंग है, आप सिर्फ अपनी शादी के लिए मेरी शादी पर जोर दे रहे हैं। सारी दुनिया ही चीटर है बेटा। कितना अच्छा लगेगा जब बाप बेटा एक ही दिन शादी करेंगे। उसे सोच कर ही शर्मिंदगी होती। हाँ अच्छा तो वाकई बहुत लगेगा, अपनी नौयत की मुनफरिद शादी होगी। वो हंसते थे। उस दिन वो किसी और की बात नहीं करते थे, सिर्फ ज़ैन की और अपनी। बेल तेज से तेज तर हो गई थी, मगर वो औंधा पड़ा सुनी अनसुनी करता रहा। फिर दरवाज़ा एक आवाज़ के साथ खुला। भाईजान। सलीम ने बेहद हैरत से उसे देखा। क्या है? वो तकिए में मुंह छुपाए हुए बोला। आपने रात को दरवाज़ा बंद नहीं किया था, बाहर का दरवाज़ा लॉक नहीं था। याद नहीं रहा। वो रुखाई से बोला। कमाल है, ये भूलने वाली बात है। आपको आज उठना नहीं, तुम जाकर अपना काम करो। वो सख्ती से बोला तो सलीम चला गया। वो खाली ज़हनी के साथ बिस्तर पर पड़ा रहा। भाईजान नाश्ता। सलीम फिर से आ मौजूद हुआ। मुझे नहीं करना। सलीम को महसूस हुआ उसकी आवाज़ भारी हो रही थी। वो खामोशी से पलट गया। कमरे में उसके काम करने और खटपट की आवाज़ें आने लगीं, फिर खामोशी छा गई। आज का दिन कैसे गुजरेगा, उसने यासियत से सोचा। भाईजान।
खुदा के लिए सलीम, मुझे बार बार डिस्टर्ब मत करो। जो काम करना है करो और जाओ। वो चीख उठा। भाईजान, आपको याद है आज के दिन साहब मुझे नया सूट लेकर देते थे? सलीम ने आहिस्तगी से कहा। आज के दिन? आपकी सालगिरह के दिन? वो सर झुका कर बोला। जैन ने करवट बदल कर उसे देखा और सलीम ने उसकी सुर्ख आंखों को। फिर जैन ने साइड टेबल की दराज खोलकर अपना वॉलेट निकाला। तभी नज़र टेबल के ऊपर रखे दो फूलों पर पड़ी। ये, उसने सवालिया नज़रों से सलीम को देखा। मैं लाया था आपके लिए। हम्म। उसने वॉलेट निकाल कर टेबल पर रखा। इसमें से पैसे लेकर अपना नया सूट ले आओ। नहीं भाईजान, मैंने तो सिर्फ इसलिए कहा था कि आप मुझसे साहब की बातें करेंगे तो दिल का बोझ हल्का हो जाएगा। तुम नहीं लोगे तो मेरे दिल का बोझ कुछ और बढ़ जाएगा। अब दिल नहीं करता भाईजान। वो सचमुच अफसुर्दा था। नहीं सलीम, प्लीज़ तुम जाओ, अभी अपने लिए सूट लेकर आओ। उसके बेहद इसरार पर सलीम ने पैसे ले लिए। मैं सब्जी लेने जाऊंगा तो लेता आऊंगा, सलीम ने कहा तो जैन ने अस्बात में सर हिला दिया। भाईजान, आप अपनी फुप्पो को बुला लें, उसने जाते जाते मशवरा दिया। जैन खामोशी से टेबल पर रखे दो फूलों को देखता रहा। शायद सलीम ने ठीक ही कहा है। वो चादर हटाकर उठ बैठा। फोन सेट अपनी तरफ खिसका कर नंबर डायल किया, मगर दूसरी तरफ बिजी टोन सुनाई दे रही थी। बाद में सही। सर बेहद बोझल हो रहा था। ठंडे पानी से गुसल के बाद वो खुद को हशाश बशाश महसूस करने लगा। किचन में आकर उसने केक बनाने के जुमला लवाजमात तलाश किए। केक बनाना उसने बाबा से सीखा था। मैदा, बेकिंग पाउडर, अंडे, घी और पिसी हुई नारियल का पैकेट निकाल कर उसने अपने लिए चाय का पानी रखा और खुद अंडे फेंटने लगा। जब तक चाय बनी वो ज़्यादातर काम निपटा चुका था। चाय मग में निकाल कर उसने केक के अमेज़े को सांचे में निकाल कर ओवन में रखा और अपना कप उठाकर फिर से बेडरूम में आ गया। तब उसकी फुफ्फो और ज़ारा से बात हुई। वो हैरान हो गया। शायद कोई है, वो उनके लहजे से समझ गया था। ज़ारा ने शाम को आने का वादा किया था। वो कदरे मायूस सा हुआ, लेकिन शाम होने में कोई ज़्यादा देर तो नहीं। उसने खुद को तसल्ली दी, कोई होगा वरना वो यूं इनकार नहीं कर सकती थी। उसने घड़ी पर एक निगाह डाली। केक तैयार हो गया था और उसे क्रीम वगैरह की ज़रूरत थी। सलीम भी चला गया है और उसने अलमारी खोलकर अपने कपड़ों का जायज़ा लिया। फिर नफ़ी में सर हिलाते हुए बोला, कोई ढंग का लिबास नहीं। बाबा होते तो क्या मैं इस हुलिये में घूम रहा होता? कोई नई शर्ट ज़रूर ही खरीद लेनी चाहिए। जब से बाबा की डेथ हुई थी उसे अपने सारे प्रोग्राम खुद से डिस्कस करने की आदत हो गई थी।
सलीम उसे कई बार खुद से बातें करने पर टोक चुका था, मगर आदत थी कि जाती ही न थी। उसने सेफ खोल कर पैसे निकाले। रास्ते में उसे इफ्तिखार मिल गया। किधर को शहजादे? बस कपड़े खरीदने निकला था। चलो आओ, तुम्हें मुन्ने हलवाई का खास सोन हलवा खिलाऊं। इफ्तिखार ने दावत दी। सोन हलवा? ज़ैन ने ज़रा देर को सोचा। नहीं इफ्तिखार भाई, आज मैं आपको चाय पिलवाऊंगा। उसे इफ्तिखार अच्छा लगता था, निडर और बेखौफ। उसे लगता वो ज़िंदगी की आंखों में आंखें डाल कर देखता है। किस खुशी में? आज मेरा बर्थडे है, वो मुस्कुराया। खैर से बच्चा कितने सालों का हो गया है? इतने साल तो हो गए हैं कि आप मुझे नौजवान में शुमार कर सकेंगे। ज़ैन ने बरजस्ता कहा तो इफ्तिखार ने दिल खोल कर कहकहा लगाया। हाँ भाई, लग रहा है, चलो फिर चाय हो जाए। इफ्तिखार ने उसके कंधे पर हाथ मारा। चाय पीकर वो दोनों मार्केट आ गए थे। इफ्तिखार को अपने अब्बा जी के लिए सूट खरीदना था। वहीं ज़ैन ने ज़ारा को किसी के साथ देखा। वो दोनों शॉपिंग कर रहे थे। वो नौजवान एक एक चीज़ उसके मशवरे से खरीद रहा था। वो बस हूँ हाँ कर रही थी। ज़ारा की नज़र उस पर नहीं पड़ी थी। वो मुस्कुरा दिया। तो ये थी मसरूफियत। ज़ैन ने उन्हें गाड़ी में बैठते देखा। कौन हो सकता है वो? क्या रॉय हाउस का कोई मकीन? उसकी पेशानी की रगें तन गई, न जाने क्यों। उनमें से किसी भी शख्स को ज़ारा के साथ देखना उसके लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। उसे लगता वो फुफ्फो और ज़ारा उसे लगता वो फुफ्फो और ज़ारा एक तकोन है जिसका चौथा कोना कोई नहीं। जिंदगी। ज़ैन ने बगौर उस खूबरू शख्स को देखा। हाँ, ये भी उन्हीं में से है, उसके दिल ने नफरत से कहा। उसे ज़ारा पर बेहद गुस्सा आया। वो क्यों मुस्कुरा रही है? हाँ भाई, क्या कहते हो, अच्छी है? इफ्तिखार ने उसके हाथ में पकड़ी शर्ट को हिलाया। अच्छी है, लेकिन मुझे नहीं लेनी। उसने बेजार होकर शर्ट रख दी। क्यों? इफ्तिखार ने हैरत से उसे देखा। बस मेरा मूड नहीं। इफ्तिखार को उसका मजाज बिगड़ा बिगड़ा सा लगा। मेरा तो है। इफ्तिखार ने वो शर्ट खरीद कर पेमेंट कर दी। ज़ैन मना ही करता रह गया। मेरी तरफ से सालगिरह का तोहफा समझ लो। वो दुकान से बाहर आ गया। Thank you Iftikhar भाई, ज़ैन ने बाहर आकर कहा। अच्छा मैं चलता हूँ, खामा खामे इतना वक्त ले लिया तुम्हारा। घर जाएंगे? हाँ, और तुम? मैं? ज़ैन ने दूर तक फैली सड़क पर आते जाते लोगों और ट्रैफिक को देखा। उसे अपना आप एकदम बहुत तन्हा लगा। पता नहीं। इफ्तिखार ने बगौर उसे देखा। कोई ऐसा नहीं जो मेरा इंतज़ार करे, वो यासियत से बोला। तो चलो फिर आज की शाम हमारे नाम कर दो, इफ्तिखार ने कहा। और ज़ैन को हमेशा अपना गुस्सा, गम और दुख शेयर करने के लिए किसी न किसी की ज़रूरत तो रहती थी। सो जो उसकी सिमत हाथ बढ़ाता वो उसी के साथ हो लेता।
हैप्पी बर्थडे टू यू। वो हड़बड़ा कर जागा। अभी तक बिस्तर में हो लेजी बॉय? पुप्पो ने प्यार से उसका गाल थपथपाया, फिर उसकी पेशानी चूम ली। हैप्पी बर्थडे मेरी जान। थैंक यू, लेकिन मेरी सालगिरह तो कल गुजर गई। वो संजीदा सा उठ बैठा। एक दिन से कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। ज़ारा ने बुके उसकी तरफ बढ़ाया। फ़र्क तो खैर, वो कुछ कहते कहते रुक गया। सॉरी बेटा, लेकिन तुम मुझे तो बता देते और सारी शाम कहाँ गायब रहे? मम्मा ने पूछा। इफ्तिखार भाई ले गए थे। कितनी बार मैंने फ़ोन किया, तुम रात गए तक घर नहीं आए थे, मैं परेशान हो गई थी। फुफ्फो ने उसके बाल संवारे। इतनी देर तक बाहर मत रहा करो। खाली घर काटने को दौड़ता है फुफ्फो, थक जाता हूँ इन खाली दरो दीवार को तकते तकते। वो बेजारी से गोया हुआ। मम्मा ने कुछ कहना चाहा, ज़ारा बोल उठी, प्लीज़ आप लोग इतनी संजीदा गुफ्तगू मत करें और तुम नहाओ उठकर। वो कहकर किचन में आ गई। मम्मा बेडरूम की सेटिंग ठीक करने लगी थी। वो नहाकर नई शर्ट पहनकर आया तो मम्मा ने खूबसूरत सी रिस्ट वॉच उसकी तरफ बढ़ा दी। तुम्हारा बर्थडे गिफ्ट बहुत खूबसूरत है। ज़ैन ने पुरानी घड़ी उतार कर मेज़ पर रखी। ज़ारा कहाँ है? उसने नई घड़ी कलाई पर बांधते हुए कहा। किचन में है, शायद तुम्हारे लिए कुछ बना रही है। फुप्पो ने बताया तो वो किचन में चला आया। ज़ारा अंडे फेंट रही थी। नहा लिए? उसने आहट पर पलट कर देखा। हाँ, अच्छे लग रहे हो, ये कलर तुम पर सूट करता है। उसने शर्ट की तरफ इशारा किया। इफ्तिखार भाई ने लेकर दी थी कल, ज़ैन ने बताया। फिर पूछने लगा, आपने मुझे कोई गिफ्ट नहीं दिया? मैं तुम्हारे लिए केक बनाने की कोशिश कर रही हूँ और गिफ्ट तुम्हारा ड्यू है, अपनी मर्जी का ले लेना। कोशिश कर रही हैं? हाँ, क्योंकि मुझे केक बनाना नहीं आता। वो हंसी। वैसे मुझे पता है कि कैसे बनाते हैं, मैंने सोचा आज ट्राई करती हूँ। हटे, मैं सिखाता हूँ केक कैसे बनाते हैं। तुम्हें बनाना आता है? वो बाउल उसे थमा कर एक तरफ हो गई। कल बनाया था। ज़ैन ने कप में मैदा निकाला। सॉरी ज़ैन, मुझे जाना था, लेकिन मैंने शाम को आने का वादा किया था, तुम गायब ही हो गए। आपके वादे पर कौन एतबार करता? वो आहिस्तगी से हंसा। ज़ारा ने खुफकी से देखा तो संजीदा हो गया। मेरा दिल नहीं चाहता था मुझसे मिलने को। ज़ारा ने हैरत से उसे देखा। हाँ, वो साफ गोई से गोया हुआ। क्यों? वो खामोश ही रहा। कुछ लम्हों के बाद झिझकते हुए पूछने लगा, कल आपके साथ कौन था? ज़ारा ने चौंक कर गहरी नज़रों से उसे देखा। तुमने देखा था? हाँ। इसीलिए घर नहीं लौटे थे? हाँ। क्यों? पता नहीं। उसने ओवन गर्म होने के लिए ऑन कर दिया।
बहरहाल, वो रॉय रिजवान हैदर है, ताया अब्बू का छोटा बेटा। मुझे पता था उन्हीं में से कोई होगा। आपका जाना बहुत ज़रूरी था। वो झुंझला कर बोला। हाँ, तुम्हें अच्छा नहीं लगा? मैं आपको उन लोगों के साथ बर्दाश्त नहीं कर सकता। ज़ारा ने हैरत से उसे देखा। मेरा ताल्लुक भी तो रॉय फैमिली से है। मैं आप और फुफ्फो को बाबा के हवाले से देखता हूँ। रिजवान बहुत अच्छे इंसान हैं। हम्म। वो अमेज़े को स्टार की शक्ल वाले सांचे में डालने लगा। मेरी उनसे शादी होने वाली है, ज़ारा ने इत्मीनान से बताया। वो पूरे का पूरा उसकी तरफ घूम गया। क्या? ज़ारा ने इस बात में सर हिला दिया। वो सलमान से बहुत मुख्तलिफ है, आप उनसे शादी मत करें। वो ज़िद्दी लहजे में बोला। ज़ारा मुस्कुरा दी। अब तो मजबूरी है। कैसी मजबूरी है? वो झुंझलाया। पसंद करती हूँ उसको, ज़ारा आराम से बोली। मोहब्बत तो नहीं करती? पसंदीदगी मोहब्बत की पहली सीढ़ी है। हो सकता है। ज़ैन ने बेयकीनी से उसे देखा। तो आप उस शख्स से ज़रूर शादी करेंगी? करनी पड़ेगी क्योंकि हमारा निकाह हो चुका है। अब तो बस रुखसती ही बाकी है। ज़ैन ने हद दर्जे बेयकीनी से उसे देखा, फिर सांचा यूं ही छोड़कर बाहर निकल गया। ज़ारा ने केक ओवन में रखा और बाहर आ गई। वो चुपचाप सा फुफ्फो के पास बैठा था। बाद में उसने ज़ारा से कोई बात नहीं की थी। इफ्तिखार, तुमने ज़ैन को देखा है? कॉरिडोर में चलते चलते अचानक रुककर उसने पिलर के साथ टेक लगाकर खड़े इफ्तिखार से पूछा। कई बार देखा है। मेरा मतलब है कि अभी। वो हंसती। अभी तो लाइब्रेरी में जाकर सबको धोखा देने की कोशिश कर रहा है कि वो बहुत पढ़ने लगा है। इफ्तिखार ने जवाब दिया तो वो मुस्कुरा कर आगे बढ़ गई। वो वाकई लाइब्रेरी के कोने वाली टेबल पर किताब खोले नोटबुक पर आड़ी तिरछी लकीरें खींच रहा था। ज़ारा को देखते ही उसने किताब उठाकर चेहरे के सामने कर ली। वो मुस्कुराती हुई सामने आ बैठी। वो तब भी नज़रअंदाज करता रहा। ज़ारा ने उंगली से टेबल बजाई। तब किताब के अकब से उसने खफा नज़रों से उसे देखा। तुम्हें रिजवान वाकई अच्छा नहीं लगा? आप यहाँ मुझसे यही पूछने आई हैं? उसने झुंझुला कर किताब टेबल पर पटकी। हाँ, वो इत्मीनान से बोली। मुझे रॉय हाउस का कोई फर्द अच्छा नहीं लगता। मैं भी? इस वक्त आप भी। वो मुंह फुला कर बोला। इतने बड़े बड़े सच नहीं बोला करते। ज़ारा मुतबस्सिम लहजे में बोली। दिल दुखने लगता है। और जो मेरा दिल दुख रहा है तो इसमें मैं क्या कर सकती हूँ? उससे शादी मत करें। ज़ारा हंसती। कैसी बच्चों जैसी जिद है तुम्हारी। आप मुझे बच्चा ही समझती रहें। वो तनतना कर उठ गया। ज़ारा भी उसके पीछे चली आई। तुम उससे मिलोगे तो तुम्हें वो बहुत अच्छा लगेगा।
ज़ैन दरमियान वाली सीढ़ी पर रुक कर पलटा। मुझे बस इतना मालूम है वो शख्स आपको मुझसे दूर कर देगा, कभी नहीं मिलने देगा, और मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ क्योंकि बाबा आपसे मोहब्बत करते थे। अभी तो मिलती हूँ। अभी आप रॉय हाउस में नहीं रहती, तब आप उस शख्स के सामने जवाबदेह होंगी। वो दो दो सीढ़ियाँ उतर गया। ज़ैन, ज़ैन, ज़ारा ने पुकारा। आखिरी सीढ़ी पर अनम ने उसे रोका। ये तुम तो लगता है अपने मामू ज़ात को ही प्यारी हो गई हो। नहीं, बस वह रुक गई। ज़रा ज़ैन को देखने आई थी, कभी हमें भी देख लिया करो। ज़ैन कोई बच्चा नहीं जो भीड़ में फिर से गुम हो जाएगा। सारा दिन तो तुम्हारे साथ होती हूँ। हाँ, और तुम्हें फिर भी ये नहीं पता कि वो इफ्तिखार का बच्चा उज़्मा के यहाँ फिर से जा पहुँचा है। क्या? ज़ारा ने तहय्युर से उसे देखा। हाँ जी, कल शाम की बात है ये। अनम को हस्बे मामूल मज़ा आ रहा था। उज़्मा कहाँ है? रो रही है। उसने आराम से कहा। व्हाट? अनम उसे वहां ले आई जहां उज़्मा तन्हा मुंह फुलाए सख्त गुस्से में बैठी थी। ये मैं क्या सुन रही हूँ उज़्मा? ज़ारा उसके करीब बैठी। मैं उसे कत्ल कर दूंगी, वो चीख उठी। बस कर चुकी उसे कत्ल। अनम ने हाथ झाड़े। मैं यूनिवर्सिटी छोड़ दूंगी, जलील करवा रहा है मुझे सबके सामने। बाय द वे, अब के क्या कर लिया है उसने? नहीं नहीं, लिखा हुआ है। बाय द वे, अब के क्या लेकर गया था? ज़ारा ने पूछा। अचार का मर्तबान। अनम दिल खोल कर हंसी। ज़ारा ने बड़ी मुश्किल से मुस्कुराहट जब्त की। क्या वो भी सारे दोस्तों में बांटे थे? नहीं, उसे उज़्मा के अब्बा बहुत अच्छे लगे। बकौल उसके आज के दौर में ऐसे सादा और दरवेश मंश इंसान कहाँ मिलते हैं। सो वो तो अब्बा की मोहब्बत में अब्बा से मिलने गया था मर्तबान लेकर। तो उज़्मा के अब्बा ने क्या कहा? अब तो ज़ारा को भी इस सारी कहानी में दिलचस्पी महसूस हो रही थी। चटखारे ले लेकर अचार खाया। इफ्तिखार को उज़्मा के हाथ से बनवा कर पकोड़े खिलाए। बकौल अब्बा आज के दौर में ऐसे सादतमंद और बुजुर्गों का एहसास करने वाले नौजवान कहाँ दस्तयाब होते हैं। तुम्हें ये सब कैसे मालूम हुआ? क्योंकि मैं वहीं मौजूद थी। अनम को उज़्मा की हालत सोच सोच कर हंसी आ रही थी। तुम्हारे बहुत दांत निकल रहे हैं, उज़्मा ताव खाकर बोली। हाँ। उज़्मा दांत पीस पीस कर उसे घूर रही थी और वो मज़े से पकोड़े खाता हुआ कह रहा था, पकोड़े बहुत मज़े के बने हैं, लगता है उज़्मा ने नहीं बनाए। उसके लबों से हंसी का फवारा छूट गया। उज़्मा ने हाथ में पकड़ी फाइल उसे खींच मारी। अल्लाह करे ये सब तुम्हारे साथ भी हो। हाय अल्लाह करे। उसने फौरन दुआया अंदाज में हाथ बुलंद किए। उज़्मा गुस्से में उठकर जाने लगी। ज़ारा ने हाथ पकड़ कर रोका। तुम क्यों अपना खून जलाती हो? मैं बात करूंगी उससे। वो कह देगा अच्छा नहीं लगा अचार, कोई बात नहीं, अगली बार सही। अनम ने कहा और दूसरे ही पल बचाओ बचाओ का नारा लगाती वहां से भागी थी कि उज़्मा ने हाथ अपने सैंडल की तरफ बढ़ाया था।
उज़्मा, ज़ारा ने उसका हाथ पकड़ा। उज़्मा ने दूर जाती Anam को देखा। वो शाइस्ता वगैरह के ग्रुप में जा घुसी थी, फिर सीधी होकर बैठ गई। तुम्हें वाकई इफ्तिखार का आना अच्छा नहीं लगता? मैं मजाक नहीं कर रही ज़ारा, और ना ही बन रही हूँ। मुझे वाकई उसका यूं घर आना अच्छा नहीं लगता। वो झुंझुला कर बोली, तुम्हें लोगों की परवाह है, इफ्तिखार की नहीं। मुझे अपने लोगों की परवाह है। मुझे इस बात की फिक्र है कि वो मेरे बारे में क्या सोचते हैं। वो जोर देकर बोली, क्या वो तुम्हें जानते नहीं? ज़ारा ने पूछा तो उज़्मा ने दोनों बाजू घुटनों के गिर्द लपेट कर उन पर थोड़ी टिकाते हुए संजीदा नज़रों से ज़ारा को देखा। गलत फहमियाँ कहाँ से जन्म लेती हैं? करीबी रिश्ते शक की नज़र से किस तरह करीबी रिश्ते शक की नज़र किस तरह हो जाते हैं? उज़्मा के सवाल ने ज़ारा के जहन को रॉय जमशेद हयात की तरफ मोड़ दिया। हाँ, मैं जानती हूँ, ये गलत फहमियाँ, ये शक करीबी रिश्तों को किस तरह खा जाते हैं। मामू भी तो इसी आग में जलकर राख हो गए। शक का नाग बिल्कुल इसी तरह एतबार को भी डस लेता है। वो अजीब से लहजे में बोली। ज़ारा ने चौंक कर उन्हें देखा। किसका एतबार? मेरे अपनों का एतबार। वो आहिस्तगी से बोली, ज़ारा, तुम मेरे ख़ानदान और घर के बारे में कुछ नहीं जानती। मैं समझती हूँ दोस्ती में कुरेद नहीं होनी चाहिए, जितना तुमने मुनासिब समझा बता दिया। बुनियादी तौर पर हमारा ख़ानदान ज़मींदार है, तालीम का रवाज नहीं, ख़ास तौर पर लड़कियों में तो बिल्कुल नहीं। मेरे अब्बा ने अपने शौक़ में मैट्रिक के बाद पीटीसी करके उस्ताद बनने की तरजीह उस्ताद बनने को तरजीह दी थी। यूं भी वो बाकी लोगों से ज़रा मुख्तलिफ और लिबरल वाक़ हुए हैं और बहुत नर्म दिल भी। उनकी तालीम यूं अधूरी रह गई कि दादा ने उनकी मज़ीद फ़ीस देने से इनकार कर दिया था। उनका ख्वाब अधूरा रह गया और ये अधूरे ख्वाब बहुत तकलीफ़ देते हैं ज़ारा। अब्बा ने चाहा वो ये ख्वाब अपने बच्चों की सूरत में पूरे करें। मैं बड़ी बेटी थी, उन्होंने मुझे स्कूल में दाखिल करवा दिया। यहाँ तक तो खैर थी कि इतनी तालीम तो हर कोई दिलवा देता है। आफत तो तब हुई जब मैं मैट्रिक के बाद कॉलेज में चली आई। ख़ानदान में कोई भौचाल आ गया, हर कोई अब्बा को समझाने आ रहा था। अब्बा हंस हंस कर टालते रहे। दादा ने तो यहाँ तक कह दिया, अपनी बेटियों की कमाई खाएगा अब्दुल जब्बार, इससे बेहतर है डूब के मर जा। अब्बा फिर भी कुछ नहीं बोले। उन्होंने मुझे कभी कुछ नहीं कहा, कभी लंबी चौड़ी नसीहतें नहीं की। हाँ, जब भी मैं नई क्लास में जाती थी, अब्बा पहले दिन सर पर हाथ रख कर कहते, पुत्र सीधे कॉलेज जाना और सीधे घर आना, और बस। मेरे लिए ये एक जुमला नहीं था, उनके एतमाद का हसार था। घास की एक एक पत्ती तोड़ते हुए वो बहुत आहिस्तगी से बोल रही थी। उसे मालूम भी ना हुआ कब Anam आकर फिर से उसके पास बैठ गई थी।
पूरे ख़ानदान की नज़रें मुझ पर लगी हैं कि कहाँ मैं लड़खड़ाऊँ और वो अब्बा को मुंह के बल गिरा दें। मेरे एक एक अमल और एक एक हरकत पर उनकी नज़र है। मैं अगर कभी भूले से गुनगुना भी लूँ तो उनकी निगाहों में शक उतरने लगता है। मेरे लिबास में अगर मामूली सी तब्दीली भी नज़र आ जाए तो वो होंठों में उंगली दबाकर फैशन को कोसने लगती हैं। फैशन उनकी नज़र में फहाशी है, बुराई है, और फैशन करने वाले को बख्शना उनकी लुगत में नहीं। वाज़ेह रहे कि फैशन ज़ुमरे में साफ सुथरा अच्छा लिबास भी आता है, ख्वाह वो कितना ही ग्रेसफुल क्यों ना हो। और अब तो मैं लड़कों के साथ पढ़ती हूँ। वो इस्तेहज़ाया सी हंसी हंसती। अब तो मेरे बिगड़ने के फुल चांसेस हैं। ऐसे लोग भी होते हैं दुनिया में? ज़ारा ने हैरत से पूछा। खुदा का शुक्र है कि हमारा अलग घर है और उसका माहौल भी ऐसा नहीं। जिस दिन इफ्तिखार आया था अब्बा ने मुझे कुछ नहीं कहा था, मगर अम्मा ने मुझे अजीब सी नज़रों से देखा था। वो नज़रें मेरे अंदर कहीं गड़ कर रह गई हैं। तुम लोगों के लिए ये मज़ा है, थ्रिल है, और मेरा उम्र भर का एतमाद दाव पर लगा है। उसने अनम पर निगाह डाली, वो शर्मिंदा सी हो गई। सॉरी उज़्मा, लेकिन तुम्हें मालूम है मैं सिर्फ मजाक किया करती हूँ। मैं जानती हूँ। अब तुम ही बताओ ज़ारा, इन हालात में मैं किस तरह उसकी पजीराई करूँ? वो बेबसी से पूछने लगी। शायद तुम ठीक ही कर रही हो। ज़ारा ने एक तवील सांस खींची, फिर अचानक पूछने लगी, क्या वो तुम्हें अच्छा नहीं लगता? फिर वही बात। ज़ारा ने झुंझुला कर उसे देखा। मसला ये नहीं है ज़ारा, तुम मेरी बात नहीं समझी। मैं ये पूछना चाह रही हूँ, अगर वो बराह रास्त अपना प्रपोजल भिजवा दे तो? तो मैं इनकार कर दूंगी। वो कतई लहजे में बोली। बस यहीं पर आकर उसका दिमाग ख़राब हो जाता है। अनम को यहीं पर आकर ऐतराज़ होता था। ज़ारा ने हैरत से उज़्मा को देखा। क्यों क्यों इनकार करोगी तुम? लोग तो यही कहेंगे यूनिवर्सिटी पढ़ने नहीं, शौहर ढूंढने गई थी। वो जहर खुंद लहजे में बोली। नहीं उज़्मा, ज़ारा ने बेइख्तियार टोका। इससे पहले तुमने जो कुछ कहा वो सब ठीक, लेकिन अब तुम गलत कह रही हो। अगर वो वाकई तुम्हारे साथ मुखलिस है, जो कि वो है, तो तुम उसे यूं नहीं इनकार कर सकती। यही तो समझाती हूँ उसे। हम ये कब कह रहे हैं कि तुम उसे लव लेटर लिखो, उसके साथ घूमो फिरो, लेकिन अगर वो भी तुम्हें पसंद करता है और तुम भी उसे पसंद करती हो तो इस बात की इजाज़त तुम्हें मज़हब भी देता है और कानून भी कि तुम शादी कर लो। अब इस माशरे के अनपढ़ और जाहिल लोगों की खातिर तुम मोहब्बत को ठुकरा दोगी तो मैं तो इसे बेवकूफ़ी ही कहूँगी। अनम बोल उठी।
तुम इसे जो भी समझो, लेकिन मैं यही करूंगी। मैं कभी किसी बात पर शर्मिंदा होना नहीं चाहती। उज़्मा का लहजा ठोस था। कोई गुनाह तो नहीं कर रही हो जो तुम शर्मिंदा होगी? और कमाल है, मोहब्बत जैसा आफाकी जज्बा तुम्हारे लिए शर्मिंदगी है, अनम ने तंजिया लहजे में कहा। ये सब किताबी बातें हैं। वो उसकी बात झुटला कर ज़ारा की तरफ मुतवज्जा हुई। तुम बात करोगी इफ्तिखार से? ज़ारा ने एक तवील सांस लेकर सीधी हुई। हाँ करूँगी, और तुम फिक्र मत करो, वो समझदार है, समझ जाएगा। समझ जाएगा लेकिन बाज नहीं आएगा, ये तुम मुझसे लिखवा लो, अनम चिढ़ कर बोली। ज़ारा मुस्कुरा दी। तुम्हें क्यों इतनी फिक्र है उसकी? फ्रेंड तो हमारी उज़्मा है। बस मैं नहीं चाहती कि इस लव स्टोरी का एंड ट्रेजिक हो। तुमसे किसने कह दिया कि मैं उससे मोहब्बत करती हूँ? उज़्मा ने उसे तीखी नज़रों से घूरा। उस दिन हालत देखी थी इसकी, लगता था गोली इफ्तिखार को नहीं इसको लगी है। वो ज़ारा को देखते हुए बरजस्ता बोली और उज़्मा बहुत कुछ कहने की कोशिश में कुछ भी ना कह पाई तो वहां से उठ गई। तुम बाज नहीं आना? ज़ारा ने घूरा तो वो ढिठाई से हंसती। ज़ारा वाकई इफ्तिखार से बात करना चाह रही थी, मगर वो क्रिकेट टीम के साथ मुल्तान चला गया। बैंक में इतना रुपया तो था कि वो आराम से तालीम मुकम्मल करके कुछ अरसा गुजारा कर सके, लेकिन वो संजीदगी से अभी से कुछ करने के बारे में सोच रहा था, क्योंकि कोई ऐसा ना था जो उसके मुस्तकबिल के बारे में सोच सके। उसे जो कुछ भी करना था अपने बलबूते पर करना था। ज़िंदगी कितनी तन्हा हो गई है। उसने सर उठाकर दरिया के चौड़े पाट को देखा। सफ़ेद बगले कितार दर कितार दरिया के किनारे उतर रहे थे। ठंडी हवा के नम झोंके आने वाली शाम की आहटें सुना रहे थे। एक और शाम, उदास और तन्हा। हर आने वाली शाम उसे इतना ही तन्हा और उदास कर देती थी। वो बहुत देर तक बैठा यूं ही पानियों पर बनते भंवर देखता रहा। बाबा जिंदा होते तो ये ज़िंदगी कितनी मुख्तलिफ होती। उसने ज़रा सा झुककर आते जाते लोगों को देखा। एक रेढ़ी वाला आवाज़ लगाता जा रहा था। ना तो उसकी आवाज़ में जान थी और ना वजूद में, मगर उसे ज़िंदगी की गाड़ी घसीटनी थी। उसने दुपट्टे में लिपटी गंदमी रंगत वाली लड़की को गौर से देखा। वो हर रोज़ इसी वक्त किताबों का पलंदा उठाए यहीं से गुजरती थी। उसकी नज़रें हमेशा ज़मीन को छूती। उसकी चाल में एक अजीब सा खौफ नज़र आता था, गोया एक एक कदम सोच कर रखती हो। तभी एक गेंद उड़ती हुई उसके अकब में गिरी। ओह नो की मासूम आवाज़ों पर उसने रुख बदल कर बराबर वाले टेरेस पर देखा। नन्हे मुन्ने बच्चे, गुलाबी गुलाबी से बच्चे टेरेस की ग्रिल पर चढ़ आए। अंकल, अंकल, हमारी बॉल। जैन ने झुककर बॉल उठाया, उसे उनकी तरफ उछाल दिया। बॉल उनके ऊपर से गुजरकर अकब में गिरी। वो खुशी से चीखते हुए गेंद की तरफ भागे। हल्की सी नस्वानी चीख पर वो बेइख्तियार दोनों हाथ ग्रिल पर टिका कर नीचे झुका। वो स्याह चादर वाली लड़की अपना पाँव पकड़े ज़मीन पर बैठी थी। वो ज़रा सा और झुका। क्या हुआ? लड़की ने घबरा कर चेहरा ऊपर उठाया। उसके लब कपकपाए, फिर उसने बेबसी से चेहरा झुका लिया। उसकी सियाह उदास आंखों में दर्द और आंसू गुडमुड से हो गए थे। वो कुछ लम्हे मुतज़ब्ज़ब सा उसके झुके हुए सर को देखता रहा, फिर नीचे उतर आया। Any problem? ओह नो! शीशे का लंबा सा टुकड़ा पाँव की एड़ी में घुस गया था। वो जब्त की शिद्दत से निचला लब काट रही थी, मगर शीशा खींचने की हिम्मत नहीं हो रही थी। जैन बेइख्तियार उसके करीब बैठा। ठहरो, मैं निकालता हूँ। लड़की ने जोर से आंखें मीच लीं। जैन ने उसकी एड़ी थाम कर एहतियात से मगर जोर से शीशा खींचा। शीशा बाहर आया, साथ ही खून का फवारा छूट गया। लड़की के मुंह से चीख निकली। बस निकल आया, वो तसल्ली आमेज़ लहजे में बोला। लड़की ने आंखें खोली और भल भल निकलते खून को देखकर उसका रंग पीला पड़ गया। जैन ने अपनी जेब टटोली, मगर रुमाल नदारत था। उसने स्याह चादर का कोना खींचकर एड़ी पर रखा। इसे पकड़ो। खुद वो उठकर तेजी से चला गया। लड़की ने गर्दन घुमाकर उसे देखा। तकलीफ की शिद्दत से मुंह से सिसकारी निकल आई। वो जल्द ही वापस आया तो उसके हाथ में रुमाल था। उसके करीब बैठकर उसने चादर हटाई, उस पर रुमाल बांध दिया, फिर उसका बाजू थाम कर बोला, आओ पट्टी बांध दूं। वो बिजली किसी तेजी से पीछे हटी और खौफजदा लहजे में बोली, मैं मैं चली जाऊंगी। ऐसे तो घर तक नहीं पहुंच पाओगी, बस यहीं बरामदे तक चली आओ, चंद मिनट लगेंगे। वो पुर इसरार लहजे में बोला। लड़की ने एड़ी पर बंधा रुमाल देखा जो खून से सुर्ख हो रहा था। मजबूरन उसके सहारे वो बरामदे तक चली आई। बरामदे में एक ही कुर्सी थी। वो उसे छोड़कर अंदर गायब हो गया। ज़रा सी देर में वापस आया तो उसके हाथ में फर्स्ट एड बॉक्स था। नीचे बैठकर उसने बॉक्स खोला। रुमाल खोलते हुए जैन ने ज़रा की ज़रा उसे देखा, फिर मुस्कुरा दिया। इतनी बड़ी होकर रो रही हो? वो शर्मिंदा हो गई। चादर के कोने से आंसू साफ करने लगी। शर्मिंदा होने वाली बात नहीं, तकलीफ में बड़े बड़े रो देते हैं। फिर हंसकर शरारती अंदाज में बोला, मैं भी। लड़की के लबों पर मुस्कुराहट की रमक भी न जागी। वो लब भींचे अपनी एड़ी को घूरती रही। जैन ने पट्टी की, फिर बाहर निकल आया। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी की सिटी की किताबें वहीं बिखरी थीं। उसकी चप्पल भी वो उठाकर अंदर आ गया। ये टूटी हुई चप्पल पहनकर घर से निकलने का नया रिवाज निकला है। उसने किताबें उसकी तरफ बढ़ाईं।
चप्पलें नीचे रख दी। रास्ते में टूटी थी। वो आहिस्तगी से बोली और उठने लगी। पानी पियोगी? उसने पहले नफ़ी फिर अस्पात में सर हिलाया था। ज़ैन मुस्कुराता हुआ फिर से अंदर घुस गया। वो खामोशी से खड़ी किताबें झाड़ती रही। फिर उसने बेबसी से टूटी हुई चप्पल को देखा और लब काटने लगी। एड़ी से दर्द की टीसें उठ रही थीं। लो, उसने शरबत का गिलास उसकी तरफ बढ़ाया। मैंगो स्क्वाश में बर्फ़ के टुकड़े तैर रहे थे। उसे एकदम शदीद प्यास का एहसास हुआ तो ग्लास थाम लिया। साथ ही टैबलेट ले लो, तकलीफ नहीं होगी। उसके लहजे में बला की अपनायत थी जो उसके लिए कतई अजनबी थी। जैन ने गोली उसकी फैली हथेली पर रखी। वो गटागट ग्लास चढ़ा गई। और लोगी? उसने नफ़ी में सर हिलाया और चादर ठीक करने लगी। ये मेरी चप्पल पहन लो, तुम्हारी तो पहनने के काबिल नहीं रही। नहीं, यूं ही ठीक है। उसने एक चप्पल पाँव में डाली और दूसरी हाथ में पकड़ ली। यूं जाओगी? पाँव में कुछ और लग गया तो? मैं दूसरी बार पट्टी नहीं करूंगा। उसके लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट उभरी। थोड़ी बड़ी है मगर गुजारा हो जाएगा। अगले दिन वापस कर देना, रोज तो गुजरती हो यहाँ से। नहीं भी करोगी तो कोई बात नहीं, मेरे पास और भी चप्पल है। वो मुतज़ब्ज़ब खड़ी उसके चप्पल देखती रही। ये पहननी पड़ेगी, खुद ब खुद पाँव में नहीं चढ़ती। जैन ने कहा तो उसने अपनी चप्पल उतार कर उसकी पहन ली। वो उसे दरवाजे तक छोड़ने नहीं आया, बस वहीं खड़ा देखता रहा। वो दरवाजे के करीब जाकर पलटी। शुक्रिया, वेलकम। वो मुस्कुराया, फिर दरवाज़ा खोलकर अंदर गायब हो गया। उसके कदम थके थके अंदाज में अपने रास्ते पर चल दिए। कौन थी भाईजान? सलीम ने उसे निकलते देखा, आते ही पूछने लगा। जैन ने फ्रिज खोलकर जायजा लिया। कौन? जो अभी अभी यहाँ से गई है। उसने घी का डब्बा और सौदे का लिफाफा रखा। वो पता नहीं। उसने थोड़े से अंगूर प्लेट में निकाले। वो यहाँ से होकर गई हैं और आपको पता ही नहीं। सलीम ने बेयकीनी से उसे देखा। मैं वाकई नहीं जानता वो कौन थी। अब आप ये भी कहेंगे कि वो यहाँ आई ही नहीं थी। खैर आई तो वो थी। जैन ने अंगूर का दाना मुंह में डालते हुए इत्मीनान से कहा। सलीम कुछ खफा होकर बर्तनों की तरफ मुतवज्जा हो गया। जैन बाहर निकलने लगा तो झुंझुला कर बोला, जानते नहीं तो अपनी चप्पल क्यों उसको दी? जैन ने पलट कर हैरत से उसे देखा, फिर सराहने वाले अंदाज में बोला, यार बड़ी तेज नजर है तेरी। वैसे तुम्हें किस बात पर गुस्सा आ रहा है, चप्पल पर या उसे देने पर? आप पर। सलीम ने झुंझुला कर कड़ाही चूल्हे पर रखी। जैन हंस दिया। मैंने क्या किया है? कुछ नहीं साहब, हमने तो यूं ही पूछ लिया, हमें माफ कर दें। वो दोनों हाथ जोड़कर बोला। जैन का कहकहा बुलंद था। न जाने क्या था, मगर उसकी कुछ लम्हे पहले वाली वो बेजारी और यासियत बिल्कुल ख़त्म हो गई थी।
बस मैं नहीं खेल रही। ज़ारा ने रैकेट फेंका और ख़ुद पलट कर सीढ़ियों पर जा बैठी। अब हारने लगी हैं तो? मैं हारने नहीं लगी, तुम्हें खेलना नहीं आता। झूठ भी बोलती हैं आप। वो उसके बराबर आ बैठा। जिंदगी भर मैंने इतने झूठ नहीं बोले जितने तुम्हारी खातिर बोले हैं। वो हंस पड़ी। मेरी खातिर? ज़ैन ने गर्दन घुमा कर उसे देखा। अपनी सहेली के घर जा रही हूँ, लाइब्रेरी जाना है, यूनी लॉन्ग ड्राइव पर निकल गई थी, वगैरह वगैरह। एक सच को छुपाने के लिए इतने झूठ, क्या ख्याल है मैं और आप मिलकर एक सच बोल ही ना दें? वो मुतबस्सिम लहजे में बोला। खुदा का खौफ करो, ज़ारा जल्दी से बोली। अभी तो लगता है सिर्फ इंसानों का खौफ सर पर सवार है, बल्कि सिर्फ एक इंसान, रॉय सलमान हैदर। लेकिन जिस दिन मैंने इस खौफ के हसार को तोड़ दिया, वो दिन कोई और ही तारीख लिखेगा। उसका लहजा अजीब सा हो गया। जब तुम इस लहजे में बात करते हो तो मुझे तुमसे खौफ आने लगता है। वो झुरझुरी लेकर बोली। ज़ैन मुस्कुरा दिया। खैर आपको तो मुझसे डरने की ज़रूरत नहीं। खैर कत्ल की धमकियां तो तुम मुझे भी दे चुके हो। ज़ारा की निगाहों में शरारत मचली। अब जाने भी दें। वो झीप गया। उस दिन तो तुम इतने दावे कर रहे थे कि मुझे लगा बस कुछ कर ही दोगे। ज़ैन ने बेहद संजीदा नज़रों से उसे देखा। मैं बहुत बुज़दिल इंसान हूँ। बाबा की मोहब्बत ने मुझे वाकई बुज़दिल बना दिया है। मैं वाकई वही करना चाहता हूँ जो कहता हूँ, मगर मुझ में हिम्मत नहीं है। फिर आप लोग, आप लोगों ने मुझे कुछ और बुज़दिल कर दिया है, मगर कभी ना कभी तो मैं ख़ुद में ऐसा हौसला पाऊँगा कि उनके सामने जा खड़ा हूँ कि देखो मैं उस शख्स का बेटा हूँ जिसने कुछ नहीं किया मगर सारी ज़िंदगी एक बेजुर्म सज़ा की तरह एक बेजुर्म सज़ा की तरह काट दी। उसका चेहरा दहकने लगा था। रिलैक्स ज़ैन, इसका फैसला तो होना ही है और वक्त बहुत बेहतर मुनसिफ है, ज़ारा ने रसानियत से समझाया। जो हाथ पर हाथ धरे बैठे वक्त के इंसाफ का इंतज़ार करें, वक्त उन्हें कुछ भी नहीं देता। वो तड़क कर बोला और ज़ारा के लिए उसके मजाज का उतार चढ़ाव बहुत तकलीफ दे था। वो अच्छे भले खुशगवार मूड में बैठा बैठा एक अजियत में उतर जाता था। तभी किसी ने बैरूनी गेट धड़ाधड़ बजाया था। शायद लाइट नहीं है, बेल की आवाज़ ना सुनकर ज़ैन बोला। फिर सलीम का इंतज़ार किए बगैर खुद ही गेट खोलने चला गया। खटका हटाते ही इससे कबल के वो गेट खोलता, किसी ने धक्का देकर छोटा दरवाज़ा खोला था। क्या बेहूदगी है ये? ज़ैन झुंझुलाया। दूसरे पल आने वाले ने उसे गिरेबान से पकड़कर जोरदार धक्का दिया। ज़ैन पुश्त के बल ज़मीन पर गिरा था। उसके साथ ही दूसरा आदमी भी अंदर दाखिल हो गया। ज़ारा हड़बड़ा कर खड़ी हुई। आने वालों के तेवर बहुत ख़तरनाक थे। ज़ारा बेइख्तियार आगे बढ़ी। तुम वहीं रुको बीबी, ये तुम्हारा मसला नहीं है। अकब से आने वाले ने हाथ उठाकर सर्द और खुश्क लहजे में कहा। ज़ारा के कदम थम गए थे। वो कुछ मुतहव्विर सी रुक कर ज़ैन को देखने लगी। हो कौन तुम लोग? ज़ैन खड़ा हो गया था।
दोनों चेहरे उसके लिए बिल्कुल अजनबी थे। एक पल को उसका ध्यान रॉय सलमान की तरफ गया था। तुम्हारा बाप, दूसरे शख्स ने जारहाना अंदाज में उसका गिरेबान दबोचा। एहसास से तौहीन से ज़ैन का चेहरा सुर्ख होकर कनपटियां सुलग उठी थी। उसने एक झटके से अपना गिरेबान छुड़ाया। ज़बान से बात करो। अभी तो ज़बान से ही बात कर रहे हैं, लेकिन आज के बाद तुमने उस लड़की की तरफ आंख उठाकर भी देखा तो जिंदा ज़मीन में गाड़ देंगे। कौन लड़की? ज़ैन ने उलझ कर उन्हें घूरा। ये। पहले शख्स ने चप्पल की जोड़ी उसके आगे फेंकी थी। वो उसके घुटनों से टकरा कर नीचे गिरी। ज़ारा का ख्याल था कि ज़ैन अब उनसे भिड़ जाएगा, मगर उसकी हैरत की इंतहा न रही जब ज़ैन मुट्ठियां भींचे उन चप्पलों को घूरता रहा। फिर उसने सर उठाकर सामने गुस्से में बिफरे शख्स को बेहद हैरत से देखा। तुम्हें शायद कोई गलतफहमी हुई है। गलतफहमी के पुत्र, वो फिर से बिफरने लगा था। दूसरे शख्स ने उसका बाजू पकड़ा, फिर ज़ैन को घूरते हुए सख्त और संगीन लहजे में बोला था, हम गैरत पर कत्ल हो भी जाते हैं, कत्ल कर भी देते हैं। बेहतर है अपना रास्ता बदल लो। मैंने सिर्फ उसकी मदद की थी। ज़ैन कदरे झुंझला सा गया था। न जाने कौन लोग थे, एक बेबुनियाद सी बात को लेकर मरने मारने पर उतर आए थे। क्यों, बहन लगती थी वो तेरी? पहले वाला तड़क कर बोला। इससे क्या फर्क पड़ता है कि वो मेरी क्या लगती थी? वो मुसीबत में थी और मैंने इंसानियत के नाते उसकी मदद कर दी। ज़ैन ने बेहद हैरत से उन्हें देखते हुए वजाहत की थी, जैसे समझ ना पा रहा हो कि क्यों वो लोग इतनी सी बात को इतना बड़ा इशू बना रहे थे। आइंदा इस काबिल ही नहीं रहोगे, इंसानियत के अलमबरदार। वो कुछ ज्यादा ही मुश्तइल था और बहुत कुछ कर देने पर आमादा भी। उस दूसरे शख्स ने उसे बाजू से थाम कर पीछे किया। ये सिर्फ एक वार्निंग थी, इसके बाद वार्निंग नहीं देंगे, टुकड़े टुकड़े करके दरिया में बहा देंगे। बेगैरत मत समझना हमें। ज़ैन ने चाहा कि वो उन लोगों की गलतफहमी दूर कर दे, मगर वो कुछ भी सुनने पर आमादा नहीं थे। धमकियां देते जैसे आए थे वैसे ही पलट गए। वो कुछ हैरान सा सुर्ख चेहरा लिए गुस्सा जब्त करने की कोशिश करने लगा। ज़ारा तेजी से उसके करीब आई। कौन थे वो लोग? ज़ैन ने एक तवील सांस लेकर खुद को पुरसकून करने की कोशिश की, फिर आहिस्तगी से बोला, मालूम नहीं। तुमसे क्यों झगड़ रहे थे? उन्हें गलतफहमी हो गई थी। उसका लहजा अब काफ़ी मध्यम और पुरसोच था। ज़ारा ने ताज्जुब से उसे देखा। कैसी गलतफहमी? ज़ैन ने खामोशी से आगे बढ़कर गेट लॉक किया। कहीं वो सलमान भाई? ज़ारा ज़ेरे लब बुड़बुड़ाई। नहीं, उसके बंदे नहीं थे। वो बस खुद को ठंडा करने की कोशिश कर रहा था। तो फिर कौन थे? यूं तुम्हारे घर में घुसकर तुम्हें धमकियां देना? तुम पुलिस को इन्फॉर्म। इसकी जरूरत नहीं, वो कसदन मुस्कुराया। क्यों जरूरत नहीं है? क्या जंगल में रहते हैं कि जिसका दिल चाहे घर में घुसकर मार कुटाई करने लगे? वो तिल मिलाकर बोली। उसे ज़ैन के अंदाज पर हैरत और गुस्सा आ रहा था। आए अंदर चलते हैं। वो उसका हाथ पकड़कर कसदन मुस्कुराया। ज़ारा ने खुफकी से अपना हाथ छुड़ाया और मशकूक निगाहों से उसे घूरते हुए पूछने लगी, तुम मुझसे क्या छुपा रहे हो?
बाय गॉड, कुछ भी तो नहीं। एक लड़की की मदद की थी ज़रा सी, ये लोग ना जाने किस गलतफहमी का शिकार हो गए। यूं ही तो कोई गलतफहमी का शिकार नहीं होता ज़ैनुल आबिदीन, ख़ास तौर पर किसी लड़की के मामले में। हालांकि यही वो मामला है जहां लोग। ज़ारा ने हाथ उठाकर उसे मज़ीद बोलने से रोक दिया। तुम मुझे टाल रहे हो। ओह गॉड, तो आपको मुझ पर यकीन नहीं? भला मैं आपसे क्यों छुपा सकता हूँ? वो बेहद बेचारगी से बोला था। शायद बहुत कुछ। वो उसे शक भरी निगाहों से घूर रही थी। ज़ैन महज कंधे उचका कर रह गया। अब मैं मज़ीद क्या कहूँ? कुछ मत कहो, मैं अब चलती हूँ। वो यकीनन खफा होकर कह रही थी और ज़ैन ने उसे रोका भी नहीं। वो खुद इस वक्त बहुत उलझ रहा था। बस इतना कहा, फुफ्फो को मत बताइएगा, वो खामखा परेशान हो जाएंगी। ज़ारा ने इस बात में सर हिला दिया। फिर कदरे जताने वाले अंदाज में बोली थी, और जब मैं परेशान होंगी तो क्या हल हुआ इसका? काश तुम। वो उसे अपने यहाँ शिफ्ट होने का कहते कहते रुक गई। वो बात समझते हुए मुस्कुरा दिया। आप परेशान मत हो, मुझे कुछ नहीं होगा। वो लोग जो गरजते हैं वो बरसते नहीं, ये मुहावरा तो सुना ही होगा आपने। ज़ारा की तशवीश और परेशानी पर तमानियत की एक लहर सी उसके अंदर फैल गई। बस अपना ख्याल रखना। ब्रैकेट। और जिस पल बाबा ने इस दुनिया से मुंह मोड़ा, मैंने सोचा था शायद ये बदनसीबी मेरी किस्मत में लिख दी गई है कि इस दुनिया में कोई ऐसा ना हो जो मेरी किसी तकलीफ़ पर तड़प उठे। और अब वो पुरसकून अंदाज में मुस्कुराया। मोहब्बतों के इस ख़जाने को कहाँ संभाल रखूँ। ज़ारा के जाने के बाद वो बेडरूम में आ गया। उसका ध्यान उस काली चादर वाली लड़की की तरफ चला गया। उसके माथे पर शिकनों का जाल सा बिछ गया था। ज़ारा घर आई तो Rizwan बैठा था। उसे देखकर भरपूर अंदाज में मुस्कुराया, जबकि ज़ारा कुछ बेजार सी हो गई। वो इस वक्त रॉय हाउस के किसी मकीन का सामना नहीं करना चाहती थी। कहाँ रह गई थी ज़ारा? Rizwan काफ़ी देर से इंतज़ार कर रहा था। ममा ने यूं ही पूछा, जबकि वो जानती थी कि ज़ारा कहाँ हो सकती है। Anam की तरफ गई थी, ज़ारा ने मुख्तसरन कहा। फिर Rizwan की तरफ देखते हुए कसदन मुस्कुराई। कैसे हैं आप? जैसा नज़र आता हूँ। और वो हमेशा की तरह बहुत फ्रेश नज़र आ रहा था। खाना लगवाऊँ तुम्हारे लिए? मम्मा खड़ी हो गई। मम्मा जान, भूख नहीं है, रहने दें। वो उन्हें टाल कर Rizwan के ऐन सामने सोफे पर बैठने लगी। मेरा ख्याल था हम लोग आज आउटिंग के लिए निकलेंगे। आज? वो कुछ मुतज़ब्ज़ब सी उसे देखने लगी। वो इस वक्त कहीं, ख़ास तौर पर Rizwan के साथ कहीं भी जाने के लिए ज़हनी और दिली तौर पर आमादा नहीं थी। न जाने क्यों ज़ारा को उन लोगों से चिड़सी होने लगी थी। अगर मूड नहीं तो फिर कभी सही। वो शायद उसका तज़ब्ज़ुब पा गया था, तभी फ़ौरन बोल उठा।
मैं वाकई आज कुछ थकी हुई हूँ, आप प्लीज़ माइंड मत कीजिएगा। आपके वो ज़रा दो टोक लहजे में बोली थी। ममा ने कदरे हैरत से उसे देखा। रिजवान फिर कुछ देर ही रुका। क्या हुआ, कोई प्रॉब्लम है? रिजवान के जाने के बाद ममा ने पूछा। प्रॉब्लम क्या होगी? वो उल्टा उन्हीं से पूछने लगी। तो फिर रिजवान के साथ क्यों नहीं गई? बस मेरा मूड नहीं था। ज़ारा बेजार कुन लहजे में बोली। तुम्हें कम अज़ कम रिजवान के साथ ऐसा सलूक नहीं करना चाहिए था, वो तुम्हारा शौहर है, जानती हूँ, मगर ये भी तो ज़रूरी नहीं कि जब उसका मूड हो तब ही मैं। अच्छा जाने दो, ये बताओ ज़ैन कैसा है? ममा ने उसके मूड के पेश नज़र बात बदली। ज़ैन? एक पल को उसका जहन भटक कर आज के वाक़ये की तरफ चला गया। क्या सोचने लगी? ममा की आवाज़ ने उसे चौंका दिया तो वो उलझ कर बोली थी, ममा ज़ैन कितना अकेला है। अकेला क्यों, क्या हम नहीं हैं? मम्मा फ़ौरन बोली, हम? ज़रा इस्तेहज़ाइया अंदाज में मुस्कुराई। हम क्या हैं उसके, जिस रिश्ते का वो ऐलान नहीं कर सकता? हम किसी को बता नहीं सकते? तो क्या मायने रखता है ये हमारा और उसका ताल्लुक? फ़र्ज़ करें अगर उसे कोई प्रॉब्लम हो, क्या मदद कर सकते हैं हम उसकी? क्या रॉय फैमिली उसके लिए कुछ करने को तैयार होगी? नहीं, हरगिज़ नहीं। वो तन्हा था और तन्हा है। क्या हुआ ज़ारा, ज़ैन को कोई प्रॉब्लम है क्या? मम्मा फ़ौरन उसकी टेंशन पा गई थी। ज़ारा ने सर झटका। कभी कभी मुझे लगता है हमने बहुत गलत किया, खामखा उसे अपनी मोहब्बतों का पाबंद कर दिया। वो आज़ाद होता तो ज़रूर अपने लिए कोई ना कोई रास्ता ढूंढ लेता। तुम क्या कह रही हो ज़ारा? मम्मा परेशान सी होकर उसे देखने लगी। कुछ नहीं, बस कभी कभी मुझे चिड़सी होने लगती है इस सारी रूटीन से। वो अपना बैग उठाकर खड़ी हो गई। कुछ भी बताकर वो मम्मा को परेशान नहीं करना चाहती थी और वो ये भी नहीं और वो ये नहीं जानती थी कि उन्हें परेशान कर गई है। ठंडा यख फर्श था, घनी खामोशी से गले मिलती मुहीब तरीकी, कहीं रोशनी की कोई किरण, कोई नन्हा सा जुगनू तक ना था। बस कभी कभी कोई दबी दबी सी कराह, एक खौफ ज़दा सी सिसकी थी जो उसी खामोशी से टकरा टकरा कर अंधेरे में बिखर रही थी। वो कौन थी, क्यों थी और कहाँ थी? अंधेरा उन सारे सवालों को निगल गया था। जवाब कहाँ से आते? क्या ये सारा फसाद मेरे होने का है? एक ज़ख्मी सी सोच ने उसके ख्वाबीदा ऊँगते जागते जहन को बेदार किया। उसके सहारे के मतलाशी बाजू बेइख्तियार फैले। अंधेरे ने उन्हें थामा और पथरीली दीवार ने उसे सहारा दिया। उसने जलती आंखों को मीच कर खोला, फिर कहीं कोई मंजर ना जागा था, बस वही एक अंधेरा। उसके लबों पर सिसकियां मुंजमिद हो गई थीं। उसने अपने लरसते हाथों से अपने वजूद पर लगे एक एक जख्म को शुमार करना शुरू किया, फिर थक कर घुटनों में चेहरा छुपा लिया। उसके सूझे हुए चेहरे पर गरम सियाल आग लगाने लगा था और हर जख्म बेहद हैरत से अपना कसूर पूछने लगा था।
वो जवाब क्या देती, बस जोर जोर से रोने लगी थी। उसे अपनी माँ पर गुस्सा आ रहा था जिसने उसे जन्म दिया और खुद मर गई। उसे अपने बाप से नफरत महसूस हो रही थी। कहते थे उसे उसकी माँ से बड़ी मोहब्बत थी। तभी ज़माने के समझाने पर उसे सुतेली माँ की गोद में देकर खुद भी चला गया। फिर वो एकदम चुप होकर सोचने लगी, क्या हुआ था? So मेरे अजीज़ listeners, this was the end of the episode 3 of the novel Ay Waqt Gawahi De by Rahat Jabeen. Hope that you like it. अपना बहुत ख्याल रखिएगा। नेक तमन्नाओं के साथ अल्लाह हाफिज़। And don't forget to subscribe to my channel because that's how you can encourage me.